Welcome to Math Forest Business Mathematics chapter second lecture second. आज हम करेंगे Binomial के examples, क्योंकि उससे पहले हमने थ्योरी की थी, जितनी भी Binomial की थ्योरी थी सारी कंप्लीट की थी और तीन examples किए थे। आज हम करेंगे रिमेनिंग examples. तो हमारा जो examples का सेशन है उसमें सबसे पहले हम एग्जाम्पल करेंगे। पहला example find the number of terms. तो एग्जाम्पल फर्स्ट है जिसमें हमें लिखा हुआ है find the number of terms, कि एक binomial expansion दिया binomial दिया हुआ है उसमें आपको नंबर ऑफ टर्म्स बतानी है x minus two y plus three z की पावर n, और इसमें आपको नंबर ऑफ टर्म्स बतानी है। तो आप बोलोगे कि इसमें तो तीन टर्म है, एक दो तीन, तो ये Binomial कैसे हुआ? तो हमारे पास क्या है कि इसे हम कैसे लिखेंगे, देखो सबसे पहले हमने इसे x plus में minus two y plus three z, इसे एक यूनिट माना, हमने इसे एक यूनिट माना, इसे एक हो गया, तो ये पूरी टर्म टू में हो गई। तो हमने इस पे binomial expansion लगाया, एन सी जीरो एक्स की power n plus n C one x की power n minus one minus two y plus three z की power one plus n C two x की power n minus two minus two y plus three z की power two and so on. आपके पास ऐसे चलता जाएगा एन सी एन एक्स की power zero minus two y plus three z की पावर एन। ठीक है, ये हो गया। अब आप एक बात बताओ, इसमें नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है वन, प्लस इसमें नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है आपके पास, इसमें नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है वन टू, और जब इसको मल्टीप्लाई किया फिर भी कितनी रहेगी, टू टर्म्स ही रहेगी, तो यहाँ पे कितनी आ गई टू। अब यहाँ पे देखो, जब आप two minus two y plus three z की पावर खोलोगे टू, तो हमें वैसे भी पता है कि इंडेक्स टू है तो एलिमेंट्स कितने आएंगे, तीन आएंगे नंबर ऑफ टर्म्स। तो हमारे पास यहाँ पे नंबर ऑफ टर्म्स कितनी आ गई थ्री। ऐसे चलते चलते आखिरी टर्म पे इंडेक्स कितना है, ये दो टर्म है, ये एक नया Binomial बन गया। अब इस पे अगर इसका एक्सपेंशन हम खोलेंगे तो यहाँ पे इंडेक्स कितना है एन, तो नंबर ऑफ टर्म्स कितनी आएंगी एन प्लस वन। तो यहाँ पे क्या हुआ one plus two plus three and so on n plus one, मतलब sum of n plus one natural numbers है ये, और sum of n plus one natural numbers है तो वो आपके पास कितना होता है n plus one into n plus two by two, क्योंकि sum of n natural number one plus two plus three plus n, sum of n natural number होता है n n plus one by two. तो अब यहाँ पे n की जगह क्या पड़ा था n plus one, तो यहाँ पे आप n plus one कर दोगे और n plus one करोगे तो ये n plus two बन जाएगा। तो आपके पास नंबर ऑफ टर्म्स कितनी हो गई, इतनी नंबर ऑफ टर्म्स हो गई। नेक्स्ट एग्जाम्पल आपके पास क्या आता है, एग्जाम्पल सेकंड आपको कह रहा है कि एक्सपेंड the following, मतलब कि आपको बहुत सारे क्वेश्चंस दे रखे हैं उनमें आपको एक्सपेंड करना है। तो पहला आपको दे रखा है three x plus two y की पावर फोर, तो आपको क्या करना है four C zero three x की पावर कितनी होगी zero plus four C one three x की पावर फोर माइनस वन कितना हो गया थ्री और टू वाई की power one plus four C two three x की पावर फोर माइनस टू और टू वाई की power two plus four C three three x की power four minus three two y की power three plus four C four four minus four zero जाएगा तो टू वाई की पावर कितनी आएगी फोर। तो फोर सी जीरो कितना होता है वन, तो थ्री एक्स की पावर, सॉरी यहाँ पे थ्री एक्स की पावर फोर है, थ्री एक्स की पावर फोर है यहाँ पे, तो थ्री एक्स की power four plus four C one कितना होता है आपके पास फोर होता है और थ्री एक्स की पावर कितनी हो गई आपके पास थ्री हो गई इंटू टू वाई प्लस में फोर सी टू कितना होता है आपके पास, कितना होता है आपके पास सिक्स होता है, तो यहाँ पे आ गया सिक्स आपके पास और आपको कितना मिल जाएगा यहाँ पे इंटू थ्री एक्स की पावर टू और इंटू टू वाई की power two plus four C three और फोर सी वन सेम होता है, ये और ये कोफिशिएंट सेम होता है, तो ये आया four into three x into two y की power three plus four C four one होता है टू वाई की पावर फोर, तो ये आपको मिला थ्री की पावर फोर होता है आपके पास एटी वन, तो एटी वन एक्स की पावर फोर, जब आपने ये मल्टीप्लाई किया तो दो सौ सोलह एक्स क्यूब वाई प्लस आपके पास कितना आ जाएगा यहाँ पे दो सौ सोलह x square y square plus आपके पास आएगा ninety six x y cube और प्लस सिक्सटीन वाई फोर। तो अब देखो हर बार पावर कितनी रह रही है फोर ही रह रही है, थ्री प्लस वन कितना हुआ फोर, टू प्लस टू कितना हुआ फोर, वन प्लस थ्री कितना हुआ फोर। तो ये आपकी जो रिमार्क था वो आपके पास यहाँ पे वेरीफाई हो गया एप्लीकेशन के थ्रू, तो यहाँ पे आपके पास आ गया आराम से। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है, नेक्स्ट क्वेश्चन है b one minus two x की power five, one minus two x की पावर फाइव को आप क्या लिखोगे one plus minus two x की पावर फाइव, मतलब अब यहाँ पे y की जगह क्या आ गया माइनस टू एक्स आ गया। तो अब आपने क्या किया यहाँ पे फाइव सी जीरो वन की power five plus five C one one की power four minus two x की power one, five C two one की पावर थ्री, वन की घटती जाएगी और माइनस टू एक्स की बढ़ती जाएगी, फाइव सी थ्री वन की पावर टू और माइनस टू एक्स की power three plus five C four one की power one minus two x की power four, five C five one की power zero minus two x की पावर कितनी हो जाएगी फाइव। तो अब यहाँ पे ये क्या आएगा, जब आप इसे खोलोगे तो आपके पास आ जाएगा यहाँ पे वन, क्योंकि फाइव सी जीरो वन होता है और वन की पावर फाइव वन होती है, अब यहाँ पे देखो ये माइनस है और यहाँ पे पावर वन है, तो बाहर क्या आ जाएगा माइनस, तो यहाँ पे आया माइनस फाइव सी वन कितना होता है फाइव होता है, इंटू टू है तो कितना आ जाएगा आपके पास टेन और इंटू एक्स। अब आपके पास फाइव, यहाँ पे देखो माइनस है और यहाँ पे पावर टू है तो माइनस माइनस कितना हो गया प्लस, तो यहाँ पे प्लस आएगा। वैसे भी जब एक बार माइनस होता है ना तो टर्म आती है one plus minus plus minus plus minus, odd even का चक्कर होता है ये सारा। फाइव सी टू कितना होता है आपके पास यहाँ पे टेन होता है, तो टेन इंटू आपके पास क्या कितना आ जाएगा यहाँ पे टू एक्स स्क्वायर, तो कितना आया यहाँ पे फोर एक्स स्क्वायर। अब यहाँ पे क्या आएगा माइनस, क्योंकि माइनस की पावर ओड है तो कितना आएगा माइनस आ गया आपके पास, तो यहाँ पे आपके पास आएगा ten into minus eight cube, मतलब यहाँ पे प्लस लगा दिया है तो हमने माइनस ही रखा इसके साथ। अब आपके पास यहाँ पे क्या आ जाएगा प्लस फाइव सी फोर और फाइव सी वन सेम होता है, फाइव सी टू और फाइव सी थ्री सेम होता है, तो यहाँ पे आया आपके पास टेन टेन सेम हो गया। यहाँ कितना था फाइव था, तो यहाँ पे भी कितना आएगा फाइव आएगा, और माइनस टू की पावर फोर कितना होता है सिक्सटीन, तो यहाँ पे सिक्सटीन एक्स फोर आ जाएगा। अब यहाँ पे कितना आएगा फाइव सी फाइव कितना होता है वन होता है, और माइनस टू की पावर फाइव कितना होता है माइनस थर्टी टू, तो यहाँ आएगा माइनस थर्टी टू एक्स की पावर फाइव। ये आपका क्या हो गया आंसर हो गया। अब सी पार्ट आपको दे रखा है x by three plus one by x की पावर फाइव, तो इसे कैसे कर सकते हो five C zero x by three की power five plus five C one x by three की power four one by x की power one, five C two x by three की पावर कितनी हो जाएगी आपके पास थ्री हो जाएगी और वन बाई एक्स की power two, five C three x by three की पावर आपके पास टू हो जाएगी और वन बाई एक्स की पावर थ्री हो जाएगी, प्लस में five C four x by three की पावर वन हो जाएगी और वन बाई एक्स की power four plus five C five one by x की पावर फाइव। जब आप इसे सॉल्व करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा आंसर मिल जाएगा। तो आपका जो आंसर है वो किसके इक्वल आ जाएगा, बिल्कुल आपको बस मल्टीप्लाई करना है और आंसर निकालना है। तो आपका आंसर आया one by two four three x की power five, five by eighty one x की power three plus ten by twenty seven x plus ten by nine dot x inverse plus five by three x की power minus three plus x की पावर माइनस फाइव। ये आपका आंसर आ गया। नेक्स्ट आपके पास क्या है यहाँ पे, नेक्स्ट जो फोर्थ एग्जाम्पल है वो आपका होमवर्क है। आपको क्या करना है two by x minus x by two power कितनी करनी है आपको फाइव। बस आपको इसे कैसे लिखना है two by x plus minus x by two और पावर फाइव करनी है, और जैसे हमने बी किया था सेम वैसे का वैसा ये हो जाएगा।
नेक्स्ट आपको example करना है। नेक्स्ट examples आपका कैसा होगा, example नंबर थर्ड, ये आपको कह रहा है कि बाय यूजिंग binomial theorem, कि आपको binomial theorem यूज करनी है और हमें आंसर निकालना है। तो ए मुझे दे रखा है one plus x plus x square की पावर थ्री, टू तो हम आसानी से निकाल सकते हैं, थ्री दे रखा है। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, one plus x plus x square को एक टर्म माननी है, ठीक है। ये x की जगह हो गया और ये पूरे y की जगह हो गया। तो आपको क्या करना है, थ्री सी जीरो वन की power three, three C one one की पावर टू और x plus x square की power one, three C two one की power one x plus x square की power two plus three C three one की power zero x plus x square की पावर कितनी आ गई आपके पास थ्री। अब एक चीज देखो, थ्री सी जीरो वन वाली टर्म क्या आ गई वन, प्लस ये टर्म कितनी आ गई थ्री सी वन कितना होता है थ्री, अंदर आ गया x plus x square, solve हो गया। प्लस में अब आपको ये देखना है, ये आपके पास स्क्वायर का फॉर्मूला लग जाएगा आराम से। आप क्या करोगे, थ्री सी टू कितना होता है आपके पास थ्री होता है, और हमारे क्योंकि थ्री सी वन और थ्री सी टू सेम होता है, यहाँ पे क्या आया एक्स स्क्वायर प्लस एक्स की power four plus two x कितना आ गया क्यूब आ गया आपके पास। प्लस में अब देखो थ्री सी वन कितना होता है वन, अब ये ए और बी की पावर थ्री नया Binomial हो गया, तो अब इसे नया खोल दो, कितना आया थ्री सी जीरो क्या आएगा आपके पास x की पावर थ्री प्लस में थ्री सी वन एक्स की पावर टू और एक्स स्क्वायर। अब ये आ जाएगा आपके पास, यहाँ पे हो जाएगा, ये दो Binomial बनते जा रहे हैं आपके पास, प्लस में थ्री सी टू एक्स की पावर कितनी आ जाएगी आपके पास वन, और नेक्स्ट आपके पास एक्स स्क्वायर की पावर कितनी आ जाएगी दो, थ्री सी थ्री एक्स की पावर जीरो हो जाएगी, एक्स स्क्वायर की पावर कितनी हो जाएगी थ्री हो जाएगी। तो जब आप इसे ओपन करोगे तो आपके पास जो सॉल्यूशन मिलेगा one plus three x plus six x square plus seven x cube plus six x four plus three x five plus x की पावर सिक्स। ऐसे ही आपको सॉल्व करना है सारे। सिमिलरली आपको नंबर ऑफ थ्री टर्म्स दी जाएंगी, पहले उन थ्री को टू मान के चलना है, फिर जो नेक्स्ट टू बचा है उस पर another binomial example binomial expansion लगाना है। जैसे आपका बी examples है one plus x by two minus two by x की power four, x non zero है तभी ये वैलिड होगा, क्योंकि x अगर जीरो हो जाएगा तो not define हो जाएगा, क्योंकि हमारे पास जो इन्फिनिटी होता है जीरो की पावर जीरो होती है, इन्फिनिटी की पावर इन्फिनिटी होती है, तो ये सारी चीजें not define में आती है। और इन्फिनिटी क्या होता है वन बाय जीरो होता है, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ वन बाय जीरो की फॉर्म बन सकती थी अगर एक्स नॉन जीरो नहीं दिया जाता, इसलिए मुझे डिफाइंड टर्म भी लेनी होती है।
अब आपके पास क्या करना है, यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना है, one plus x by two minus two by x को एक अनदर मतलब एक ही टर्म में इंक्लूड करना है। अब इस पे Binomial लगाना है, तो फोर सी जीरो वन की power four plus four C one one की पावर थ्री हो जाएगी, x by two minus two by x की power three plus four C two sorry sorry one one की पावर टू हो जाएगी, x by two minus two by x की पावर टू हो जाएगी, प्लस फोर सी थ्री यहाँ पे आपके पास x by two minus two by x की power three plus four C four x by two minus two by x की पावर फोर। अब ये टर्म ये टर्म ये टर्म इजीली सोल्व हो सकते हैं। इस पे फिर अनदर Binomial लगेगा, इस पे फिर अनदर Binomial, क्योंकि दो टर्म है पावर है, दो टर्म है पावर है। तो अब इसका फर्दर Binomial खोलते हैं हम, और फर्दर Binomial खोल के हमें क्या मिलेगा यहाँ पे, वैसे आप एक्स क्यूब का फॉर्मूला भी लगा सकते हो और आप Binomial भी खोल सकते हो, आपकी दोनों इच्छा है। आप a माइनस बी का क्यूब का फॉर्मूला भी लगा सकते हो, तो एक ही Binomial खोलने में आसानी होगी वैसे आपको। तो आपने जब इसे सॉल्व किया तो आपको मिला one plus four x by two minus two by x plus six into x square by four minus two plus four by x square plus में four into x cube by eight minus three x by two plus six by x minus eight by x cube. अब आपके पास जो टर्म थी ना x by two minus two x by की पावर फोर, उस पर हमने Binomial लगा दिया, तो Binomial आया four C zero x by two की power four plus four C one x by two की पावर थ्री और माइनस टू बाई एक्स की power one, four C two x by two की पावर टू और माइनस टू बाई एक्स की पावर कितनी आ गई टू, प्लस में four C three x by two की पावर वन और minus x by minus two by x की पावर टू, यहाँ पे लिखने के बजाय हम नया लिख सकते हैं माइनस टू बाई एक्स की पावर कितनी होगी three plus four C four minus two by x की पावर कितनी होगी फोर। जब हमने इन सबको सॉल्व किया तो आपको मिला minus five minus four x plus one by two x square plus x cube by two plus x four by sixteen plus sixteen by x plus eight by x square minus thirty by thirty two by x cube plus sixteen by x four. तो ये आपके मेरे पास क्या मिला है, आपका आंसर मिला है, जो कि काफी इजी था, बस आपको कैलकुलेशन करनी थी और कुछ भी नहीं था इसमें। नेक्स्ट आपके पास क्या आता है, नेक्स्ट example है वो आपको क्या कहता है, fourth example, using the binomial theorem. आपको क्या करना है, binomial theorem को यूज करना है और आंसर निकालना है। X plus one की पावर सिक्स और प्लस में x minus one की पावर सिक्स, तो आपको कंपेयर करना है और यहाँ पे आपको x की जगह क्या करना है, फिर हेंस इवेलुएट, आपको क्या करना है, इवेलुएट करना है किसको, रूट टू प्लस वन की पावर सिक्स प्लस में रूट टू माइनस वन की पावर सिक्स। मतलब पहले आपको इसका फॉर्मूला निकालना है, फिर उसमें x की जगह रूट टू पुट कर देना है। तो बस सॉल्यूशन इजी सा आपको आपको क्या करना है, यहाँ पे x plus one की पावर सिक्स प्लस में x minus one की पावर सिक्स, इस पे Binomial लगाना है। तो आपने क्या किया, पहले इस पे Binomial लगाओ, सिक्स सी जीरो एक्स की power six, six C one x की power five, six C two x की पावर फोर, सिक्स सी, क्योंकि यहाँ पे वन है ना तो सेकंड टर्म पे तो कोई फायदा ही नहीं है, x की power three, six C four x की power two, six C five x की power one, six C six और वन आ गया। अब आपके पास क्या आ जाएगा यहाँ पे प्लस में सिक्स सी जीरो एक्स की पावर सिक्स, यहाँ पे बीच में माइनस है तो पहली टर्म पॉजिटिव है तो दूसरी टर्म नेगेटिव होगी, तो minus six C one x की पावर फाइव प्लस, क्योंकि वन है तो वन पे क्या है सिर्फ odd even odd even लगेगा और साइन ही चेंज होगा सिर्फ, सिक्स सी टू एक्स की power four minus six C three x की power three plus six C four x की power two minus six C five x की पावर वन प्लस में सिक्स सी सिक्स एक्स की पावर वो मतलब वन की पावर सिक्स, क्योंकि वन है ना लास्ट टर्म। जब हमने ये किया तो यहाँ पे देखो ये प्लस है और ये क्या है माइनस, तो क्या हो जाएगा कैंसल। ये देखो यहाँ पे ये माइनस और ये प्लस, तो क्या हो गया कैंसल। यहाँ पे ये प्लस और ये माइनस, तो क्या हो गया कैंसल। तो आपको क्या मिला two into six C zero x की पावर सिक्स। अब यहाँ पे नेक्स्ट टर्म कितनी मिली, ये और ये फोर वाली, प्लस में two into six C two x की पावर फोर प्लस में सिक्स सी फोर एक्स की power two plus six C six, मतलब ये भी टू इंटू है ये भी टू इंटू, ये मिल गया आपके पास आंसर भी टू इंटू समथिंग ये हो गया। जब हमने इसे सॉल्व किया तो हमें मिला two into x six plus fifteen x four plus fifteen x two plus one. अब हम क्या करेंगे, put the value of put the value of x is equal to root two. तो हमने x की जगह रूट टू पुट किया तो मुझे क्या मिला, रूट टू की power six plus fifteen root two की power four plus fifteen root two की पावर टू प्लस वन। तो मेरे पास आंसर आया यहाँ पे two into eight plus fifteen into four plus fifteen into two plus one. तो ये मेरे पास आया वन नाइन्टी एट, जो कि हमें इवेल्युएट करना था रूट टू प्लस वन की पावर सिक्स प्लस में रूट टू माइनस वन की पावर सिक्स, वही था। तो आपका एक होमवर्क है, एक्स फोर एग्जाम्पल है जो आपके पास फिफ्थ एग्जाम्पल सच फोर्थ अभी हमने किया है। आपको क्या करना है, फाइंड करना है ए प्लस बी की power four minus A minus B की पावर फोर, प्लस की जगह क्या है, माइनस है, और आपको इवेल्युएट करनी है वैल्यू कि जब आपके पास ए की पावर ए की वैल्यू हो रूट थ्री और बी की वैल्यू हो रूट टू। बस आपको पहले इसका फॉर्मूला निकालना है, फिर ए की जगह रूट थ्री लिखना है और बी की जगह रूट टू लिखना है। आसान सा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम मूव करते हैं, एग्जाम्पल नंबर सिक्स। हमें क्या करना है, कंप्यूट करना है Binomial की Binomial की हेल्प से कंप्यूट फॉलोइंग। पहला ए क्या आता है आपके निन्यानवे की पावर फाइव, तो इसे आप क्या लिख सकते हो हंड्रेड माइनस वन की पावर फाइव। तो आप इसे क्या लिख सकते हो यहाँ पे फाइव सी जीरो हंड्रेड की पावर फाइव प्लस में फाइव सी वन हंड्रेड की पावर फोर माइनस वन की power one plus five C two hundred की पावर थ्री माइनस वन की power two, five C three hundred की पावर टू माइनस वन की power three, five C four hundred की पावर वन माइनस वन की power four, five C five minus one की पावर फाइव। तो ये आपको करना है। अब इसको क्या है, आपको वैल्यू देनी है। फाइव सी जीरो वन होता है, हंड्रेड की पावर फाइव आपके पास आ जाएगा, प्लस अब आ गया प्लस में फाइव सी वन कितना होता है, फाइव होता है। यहाँ पे ये माइनस की पावर वन है तो यहाँ पे क्या आ जाए आपके पास माइनस आ जाएगा, तो हंड्रेड की पावर फोर और माइनस वन। अब आपके पास आ गया plus five C two, five C two कितना होता है, टेन होता है आपके पास, तो आपके पास कितना आ जाएगा हंड्रेड की पावर थ्री और माइनस वन की पावर टू क्या होता है, पॉजिटिव। अब आपके पास फाइव सी माइनस वन की पावर थ्री क्या होता है, नेगेटिव, फाइव सी थ्री भी टेन होता है, हंड्रेड की पावर टू। नेक्स्ट आपके पास क्या है, माइनस वन की पावर इवन है तो वो पॉजिटिव हो जाएगा। फाइव सी फोर कितना होता है, फाइव और कितना आया हंड्रेड, माइनस वन की पावर फाइव कितना होता है, माइनस वन और फाइव सी फाइव कितना होता है, वन। तो आपको पास यहाँ पे आंसर मिला है, वो आपको मिला है कि इनकी जब आप पावर्स खोलोगे, पावर खोल के जब इन्हें ऐड करोगे तो आपको मिलेगा nine five zero nine nine zero zero four nine nine आपको आंसर मिलेगा। तो अब आपका एक होमवर्क है कि आपको बी पार्ट करना है और ये है वन जीरो थ्री की पावर फाइव, ये आपको कंप्यूट करना है क्या होगा।
तो आपके नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है आपका नेक्स्ट जो example है सेवंथ, वो कह रहा है कि the first three term, कि जो आपकी फर्स्ट थ्री टर्म्स है किसकी, एक्सपेंशन की, first three terms in the expansion, कौन सा एक्सपेंशन है, वन प्लस ए एक्स की power n are one plus two x plus sixty four x square, find the value of n and a. A और एन की वैल्यू निकालनी है, मतलब एक तो इंडेक्स निकालना है और ए की वैल्यू निकालनी है। पहले इसे आप एक्सपेंड करो और फिर इसके इक्वल कंपेयर कर दो पहले टी टर्म को। तो हमें सॉल्व करना है, हमें क्या करना है, बस सॉल्व करना है। तो हम क्या करते हैं, वन प्लस ए एक्स का binomial expansion खोलते हैं। तो एन सी जीरो वन की power n, n C one one की power n minus one, a x की power one, n C two one की power n minus two, a x की power two and so on. अब हमें आगे जरूरत नहीं है n C n a x की पावर एन, क्योंकि मुझे पहली दूसरी तीसरी टर्म मिल चुकी है, मुझे आगे करने की क्या ही जरूरत है, क्योंकि ये कह रहा है कि पहली दूसरी तीसरी टर्म ये है। तो अब मुझे पता है कि it is given, it is given that, मुझे ये दे रखा है कि one plus twelve x plus sixty four x square is the first three term. तो ये क्या है, फर्स्ट थ्री टर्म्स है, तो फर्स्ट थ्री टर्म्स हो गई। तो हमें क्या करना है, कंपेयर करना है। तो पहली टर्म क्या है, वन प्लस सेकेंड टर्म मेरे पास कितनी है, ये एन सी वन कितना होता है, एन इंटू क्या आया, a x. Second term n C two कितना होता है मेरे पास, n n minus one by two और इंटू क्या आएगा, ए एक्स की पावर टू। तो ये आया one plus two x plus sixty four x square. First term first के इक्वल, सेकेंड टर्म सेकेंड के इक्वल, थर्ड टर्म थर्ड के इक्वल। तो हमने क्या किया है, compare the coefficient, comparing the coefficient of x, हमने x and x square के कोफिशिएंट को, इसके कोफिशिएंट और इसको, और एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट को इसको कंपेयर किया है और हमें क्या मिला है यहाँ पे, हमें मिला है n a is equal to twelve, कि एन ए की वैल्यू आई है ट्वेल्व, एंड सेकंड मुझे मिला है n into n minus by two और into a square is equal to मुझे मिला है सिक्सटी फोर। या तो मैं यहाँ से n की वैल्यू निकाल के इसमें पुट कर दूं, या मैं यहाँ से a की वैल्यू निकाल के इसमें पुट कर दूं, मतलब एक वैल्यू निकाल के दूसरे में पुट कर दूं। तो मैंने n की वैल्यू निकाली ट्वेल्व बाई ए और किस में पुट कर दी, इस जगह पुट कर दी। तो twelve by a, twelve by a minus one upon में टू, और आपको क्या मिला है, a square is equal to sixty four.
अब आपको क्या करना है, इसे सॉल्व करना है। सॉल्व करके और इसे वैल्यू निकालनी है। तो हमारे पास आया twelve into twelve minus a by a square into a square और is equal to sixty four into two. आपके पास ए स्क्वायर से ए स्क्वायर क्या हो गया, कैंसिल। आपने टू से यहाँ पे सिक्स पे cancel, six into twelve minus a is equal to कितना आया, सिक्सटी फोर आया। मतलब मुझे क्या करना है, यहाँ पे इसके फैक्टर्स बनाने हैं। तो उससे पहले आप क्या करो, seventy two minus six a is equal to sixty four. यहाँ पे seventy two minus sixty four is equal to क्या हो जाएगा, सिक्स ए। तो यहाँ से ए की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास, एट बाई सिक्स, जो कि होता है फोर बाई थ्री। ए की वैल्यू आ चुकी है, तो हमें पता है कि n is equal to twelve by a था, तो ट्वेल्व बाई कितना आ गया आपके पास, फोर इंटू थ्री आ गया आपके पास। ये कितने पे गया, थ्री पे गया, तो n की वैल्यू कितनी आ गई, नाइन। तो n आ गया नाइन और a आ गया आपके पास फोर बाई थ्री, और यही आपको क्या करना था, निकालना था। तो यहाँ पे आपके सारे क्वेश्चंस क्या हो रहे हैं, कंप्लीट हो रहे हैं। बाकी आपके पास जो नेक्स्ट वीडियो आएगी उसमें नेक्स्ट तरीके के क्वेश्चंस होंगे। तो यहाँ पे आपके पास ऑलमोस्ट सारे टाइप के क्वेश्चंस क्या है, कंप्लीट हो चुके हैं। For notes, queries and P D F file of this video, join our Telegram channel, link in the description. Don't forget to like, share and subscribe the channel. Thank you.